नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल देखी खर्डिकेशन पर आज हम आपको एंगल की चोखट बनाते हुए दिखाएंगे जो सबसे सस्ती भी है और सबसे मजबूत भी है दोस्तों ये जो एंगल लिए है हमने ये डेड़ इंची डेड़ सूथ की है अगर इसे हम एमें में बताएं तो 40 एमें इंटू 5 एमें दोस्तों वीडियो पूरी देखें वीडियो में मैं आपको इसकी कॉस्त और अगर आप अपने साइज से चोखट बनाना चाहे हैं तो अ अमांट भी निकाल सकते हैं ये चोड़ाई का मेंबर है और ये दोनों लंबाई के मेंबर हैं एंगल की जो लैंध आती है वो काफी टेड़ी मीड़ी होती है तो इसलिए माल काटने के बाद इसे सिद्धा किया जाता है आई ये मैं आपको दिखाता हूँ ये इंगल कितनी टेड़ी मीड़ी आती है ये देखिए जिसको सिद्धा किया जा रहा है दोस्तो चोखट जोड़ना शुरू करते हैं इस चोखट का साइज साड़े छे फिट बाई तीन फुट का है अगर हम इसकी कोस्टिंग निकालें तो इसमें साड़े छे फुट के दो मेंबर लगेंगे और एक चोड़ाई का तीन फुट का मेंबर तो इसमें साड़े छे दुनी तेरा फिट और तीन फुट चड़ाई सोले फुट एंगल लग जाएगी इस एंगल में एक फुट रणिंग में एक किलो ही वजन होता है तो सोले फुट एंगल का सोले किलो वजन हो गया और आजकल फैबरिकेटर ये चोखट लगबग 65 रुपे किलो के हिसाब से बना रहे है तो सोले किलो इंटू 65 रुपे एक हजार चालिस की ये चोखट आपको तयार मिल जाएगी अगर आपको अपने साइज के हिसाब से कोश्टिंग निकालनी हो तो जैसे मैं आपको बताता हूँ अगर आपकी साथ फुट बाई चार फुट की चोखट बननी है तो साथ साथ फुट के दो मेंबर लगेंगे तो चोदा फुट और एक चोड़ाई का चार फिट अठारे फिट अठारे फिट एंगल का अठारे किलो वजन हो जाएगा और पैंसेट रुपे किलो के हिसाब से यारे सो सत्तर रुपे की चोखट तयार मिल जाएगी तो इस तरीके से आप खुद कोश्टिंग निकाल सकते हैं है तो ये लोहे की ही चोखट अगर इस चोखट पर आप प्राइमर लगा के पेंट लगा दें तो चोखट की लाइफ काफी लंबी हो जाएगी ये चोखट में होल पास लगाय जा रहे हैं जो दिवार में चोखट को अच्छी तरीके से जाम कर दें खोष्ट कम घोने की वज़े से और माल हर जगे एंगल का मिल जाता है इस वज़े से एंगल की चोखटे बहुत बड़ी तादात पर बनाई जाती हैं और लगाई जाती हैं घरो में इस चोखट में आप लकडी के दरवाजे फ्लस दूर लोहे के दरवाजे चादर वाले और मच्छर जाली वाला दरवाजा कोई साभी दरवाजा आप लगवा सकते हैं अगर आप इससे भी सस्ती चोखट अगर बनवाना चाते हैं तो ये डेडिंच की एंगल है इससे हलकी एंगल सवाइंच की आती है आप उसमें भी चोखट बनवा सकते हैं वो और भी ज़्यादा सस्ती पड़ेगी हर स्टेट में लोहे का अलग रेट है हर स्टेट में 2 या 3 रुपे का अपडाउन जरूर रहता है कहीं थोड़ा ज़्यादा तेज होता है रेट कहीं मंदा होता है तो ये आपके शहर में ऐसा भी होज़कता है कि ये 65 की जगे 60 रुपे किलो भी बन जा है चोखट और किसी शहर में ऐसा भी होज़कता है कि 65 की जगे 70 रुपे भी बन सकती है तो ये material पर depend करता है कि वहाँ कितना सस्ता और कितना महंगा है तो ये चोखट पक्की हो रही है पक्का होने के बाद में इसे grinding करेंगे और ये चोखट लगबग तयार हो ही चुकी है वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और मेरा चैनल सब्क्राइब करें धन्यवाद